Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, पावर ग्रिड इंडिया का सबसे बड़ा पीएसयू पावर ग्रिड डिपार्टमेंट की तरफ से एक नई Official Notice आई है आईटीआई स्टूडेंट के लिए, जो कि आईटीआई स्टूडेंट के लिए चौंका देने वाली अपडेट है। जी हाँ दोस्तों, इस तरह का क्या अपडेट है इस बताऊंगा कि जितने अभी जो हाल ही में जो रिक्रूटमेंट निकाली गई थी पावर ग्रिड जूनियर टेक्नीशियन की पोस्ट पर, जहां पर टोटल वैकेंसी निकाली गई तो 203 की पोस्ट पर ये रिक्रूटमेंट थी। टोटल 203 की पोस्ट। बहुत दिनों के बाद इतनी बड़ी वैकेंसी देखने को मिली थी जूनियर टेक्नीशियन, वो भी पावर ग्रिड से, क्योंकि पावर ग्रिड से जब भी वैकेंसीज आई थी एक पोस्ट, दो पोस्ट, तीन पोस्ट, ज़्यादा से ज़्यादा 10 पोस्ट, इससे ज़्यादा नहीं। 200 पोस्ट बहुत दिनों के बाद निकाली गई थी। तो जी तोड़ के कैंडिडेट ने अप्लाई किया, बहुत सारा फॉर्म आए हैं। मैं इसमें टोटल ऑफिशियल बताने वाला हूं कि टोटल कितने फॉर्म भरे गए हैं पावर ग्रिड में। ये ऑफिशियल पावर ग्रिड के द्वारा ही डेटा जारी किया गया है, तो आपको एक तरह कंपटीशन लेवल पता चल जाएगा कितना कंपटीशन होने वाला है और किस बेसिस पे कंपटीशन होगा, कौन-कौन जोन में, क्योंकि जोन वाइज वैकेंसी निकाली गई थी। आप देख सकते हैं ये रीजन है, जितने रीजन जो ज़्यादा अच्छे रीजन है उस तरह से ज़्यादा रिक्रूटमेंट है। देख सकते हैं northern region, northern region 2 है एंड नॉर्दर्न रीजन थर्ड में कितनी टोटल वैकेंसी। उसके बाद आपको मिल जाएगी eastern region, north east region, northern region, eastern region, north east region में total, southern region, western region. ये वैकेंसी एक बार देख लो, वैकेंसी कितनी टोटल वैकेंसी निकाली गई है, क्योंकि इसके रिगार्डिंग मैं आपको बताने वाला हूँ कि टोटल फॉर्म जो है अभी कितना भरा गया है। चलिए देखते हैं नोटिफिकेशन। तो गाइस ये ऑफिशियल वेबसाइट है पावर ग्रिड का, और आप यहाँ पे देख सकते हैं रिक्रूटमेंट जूनियर टेक्नीशियन ट्रेनिंग जो कि इलेक्ट्रिशियन के लिए निकाली गई थी एडवर्टाइजमेंट, जो दिसंबर 2023 की सबसे बड़ी वैकेंसी मैं मान सकता हूँ, क्योंकि गाइस इतनी पीएसयू भारत का सबसे बड़ा डिपार्टमेंट है आपका महारत्ना कैटेगरी में पावर ग्रिड। एनटीपीसी बड़ा है बट आईटीआई स्टूडेंट के लिए रॉयल जॉब मानी जाती है पावर ग्रिड की, और इसकी रिक्रूटमेंट के लिए इतनी बड़ी फॉर्म आना जायज़ है, बहुत बड़ी फॉर्म है। न्यू नोटिफिकेशन है, देख सकते हैं 4 जनवरी 2024 को जस्ट अभी रिलीज हुआ है। चलिए देखते हैं इसको। गाइस ये वो डिपार्टमेंट है, यही Official Notice है। यहाँ पर साफ साफ बताया गया है कि टोटल कितने फॉर्म भरे गए हैं। दिस इज विच रेफरेंस, जो एडवर्टाइजमेंट है, reference number, recruitment for the post of junior technician trainee for electrician upon, upon close application window 12 दिसंबर 2023 से जो कि स्टार्ट था, आई मीन लास्ट डेट था जो 12 दिसंबर 2023 तक, उतने दिन तक कितने टोटल फॉर्म भरे गए एक बार देख लो। मैं रीजन वाइज वैकेंसी दिखा दिया था किस रीजन में कितनी वैकेंसीज है। अब कैटेगरी वाइज भी वैकेंसी देख लो, किस कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसीज। नॉर्दर्न, नॉर्दर्न रीजन में टोटल पोस्ट देखो 8,895 इतनी एप्लीकेशन डाले गए हैं टोटल फॉर्म। कितना वैकेंसी निकाला गया आपने देख लिया। नॉर्दर्न रीजन टू में तीन हज़ार तीन सौ चार एप्लीकेशन। सबसे ज़्यादा जो फॉर्म भरे गए हैं वो नॉर्दर्न रीजन थर्ड में, उसमें वैकेंसी भी है, टोटल पैंतालीस वैकेंसी है और फॉर्म भरे गए हैं सोलह हज़ार चार सौ निन्यानवे। बहुत बड़ी मात्रा में फॉर्म गिरा है इसमें यार। ईस्टर्न रीजन में चार हज़ार छः सौ सात पोस्ट पर, जो कि कम वैकेंसी भी थी लेकिन फॉर्म ठीक ठाक है। ईस्टर्न रीजन वन जो टू है आपका सत्रह सौ चालीस, इसमें बिहार वगैरह झारखंड आता है ईस्टर्न रीजन टू में। फिर आपका है north east region, north east मतलब सेवन सिस्टर जो आपका हो गया, असम, मेघालय, त्रिपुरा, ये सब में जो अप्लाई किया है तीन हज़ार पाँच वैकेंसी, इसमें टोटल चालीस वैकेंसी थी और तीन हज़ार पाँच एप्लीकेशन भरे गए हैं, एप्लीकेशन आए। सदर्न रीजन में तैंतीस सौ अड़तीस यहाँ पर टोटल फॉर्म डाले गए हैं और सदर्न रीजन टू में टोटल दो हज़ार पैंतीस फॉर्म डाले गए हैं। वेस्टर्न रीजन टू में तैंतीस सौ अठहत्तर फॉर्म डाले गए हैं। अगर मैं बात करूं पोस्ट वाइज तो कंपटीशन ज़्यादा नहीं है, जितना मैंने सोचा था उतना ज़्यादा फॉर्म नहीं गिरे हुए। ये ऑफिशियल डेटा है पावर ग्रिड का। आप कैटेगरी वाइज एक बार अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका फाइटिंग किसके हो साथ होने वाला है। ये जनरल की एप्लीकेशन है, E W S O B C, तो आप जिसमें अप्लाई, जो भी कैटेगरी वाइज जिस रीजन में अप्लाई किए हैं, मान लीजिए आप नॉर्थ ईस्ट रीजन में अप्लाई किए हैं और आपका कैटेगरी है O B C N C L, total कितने फॉर्म गिरे गए हैं इसके अंदाज़ा से आपको पता चल जाएगा तेईस सौ पंद्रह, और इसमें टोटल कितना सीट था ये भी आपको पता चल जाएगा। इसके रिगार्डिंग आप अपना कंपटीशन लेवल देख सकते हैं कि क्या कट ऑफ होने वाला है, किस बेसिस पे कट ऑफ यहाँ पर रहेगा। ओके, ये फाइनल आपका पोजीशन है। देखो पावर ग्रिड का एग्ज़ाम बहुत टफ होता है। अगर मान के चलो आपने अभी तक ऐसा कोई भी एग्ज़ाम नहीं दिया होगा, खा एक एग्ज़ाम हुआ था डी एफ सी सी एल का, जो कि जूनियर एग्जीक्यूटिव की रिक्रूटमेंट आई थी दो हज़ार इक्कीस में, उसकी एग्ज़ाम मोस्टली टफ थी यार, क्योंकि कहाँ से क्वेश्चन पूछा जा रहा था कोई उसका ना सर पैर था ना ही हाथ बधा था, मतलब अजीब तरह के क्वेश्चन पूछा गया था। बिल्कुल उस तरह लेवल का पावर ग्रिड में क्वेश्चन पूछा जाता है। मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, टेंशन मत लो, क्योंकि जो भी बच्चे पढ़ने लिखने वाले हैं आराम से एग्जाम्स निकाल सकते हैं, बट एग्ज़ाम तो टफ लेवल होता ही है आपका, इतना मान के चलो। पीएससी कोई जॉब है यार, एनटीपीसी हो गया, एनटीपीसी अगर आपने महारत्ना का कोई भी एग्ज़ाम्स दिया है पीएसयू का, तो समझ लो आप आराम से ये एग्ज़ाम क्रैक कर जाओगे, क्योंकि बिल्कुल लेवल आपका वही रहता है। ओके, तो जो भी कैंडिडेट हैं उन सब अपना कंपटीशन लेवल देख सकते हैं किस प्रकार से आपका होगा। भैया कंपटीशन तो होगा ही होगा, क्योंकि वैकेंसी बहुत दिनों के बाद ज़बरदस्त निकाली गई है, तो फॉर्म भी गिरेगा। खैर दो सौ पोस्ट के अगर मैं मान के चलो टोटल कितने फॉर्म आए हैं, तो लगभग लगभग मान के चलो कि लगभग पैंतालीस हज़ार के करीब आपकी जो फॉर्म है वो डाले गए हैं। टोटल कितना, दो सौ तीन पोस्ट के लिए, तो दो सौ तीन पोस्ट के लिए पैंतालीस हज़ार फॉर्म आप समझ सकते हो, बहुत ज़्यादा फॉर्म है यार। फिर भी लाखों फॉर्म गिरते थे, इतनी फॉर्म ही निकाले गए हैं, क्योंकि आईटीआई इलेक्ट्रिशियन सिर्फ के लिए है, तो कंपटीशन आपके अनुसार देख लो। अगर आपने प्रैक्टिकल अच्छे से कर लिया है, ट्रेड जो थ्योरी आपने बुक पढ़ लिया अच्छे से, तो आराम से आप एग्जाम्स क्वालिफाई कर सकते हैं। Hopefully guys best of luck है। SUCCESS DILIP की ओर से एग्जाम डेट भी अनाउंसमेंट हो चुकी है, सेवन्थ फरवरी 2024 को। मन से पढ़ो, दिल लगा के पढ़ो और होपफुली आशा करता हूँ जितने भी 203 पोस्ट है और अच्छे अच्छे स्टूडेंट का एग्जाम्स निकल जाए, नौकरी लग जाए सबकी यार। बेस्ट ऑफ लक है SUCCESS DILIP की ओर से। वीडियो इस पर लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद।